तो फ्रेंड्स हैपी रक्षा बंदन आज मैं आपकी साथ में शेर करने जा रही हूँ एक नई मिठाई रक्षा बंदन के लिए लेकिन इसके पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक श शक्र आदर कप पानी और एक कप मीठ पाउडर सबसे बहले हमको क्या करना है एक कड़ाई में शक्र डाल दी पानी डाल दिया अब हम तो इसकी एक स्ट्रिंग की चाश्णी बनानी है यह इसको मीडियम रखना है ओके यह रेखिए यह एक तार की चाश्णी हो गई ना यह अब हमें मिंग फ्राउडर डालना है और धीरे धीरे बिलाना है रेंचोली डालना है मतलब धीरे धीरे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है तो लेका फ्लावर बना रही हो तो थोड़ा असा दो बून और इसमें हम जालेंगे दो चमश घी ताकि उसमें चमक आया है और यह पकड़ी नहीं कड़ाई को ओके और हम इसके दीरे-दीरे मिक्स करेंगे अच्छे करेंगे। इसको हम लोग दो पार्ट में कर लेंगे अब गरम है थोड़ा हंडा होने जो फिर एक पार्ट में और और इंज क्लर मिलाएंगे। कि में थोड़ा साइज में औरेंज कलर आजिए फिर इसको अच्छे से हाज से मिला लंगे ये रेखिए ये ये येलो औरेंज डोट याज कर लिया है और एक वाइट डव है अभी हम इन दोनों को बेल लेंगे ओके ठीक है ये औरेंज कलर वाला मैंने बेल लिया अब हम वाइट ओला भी बेल लेंगे इसको एक प्लेट में निकाल देंगे रोटी की तरह ही बेलना है एक तम बतला नहीं बेलना है लेकिए इन दोनों को हमें गोल-गोल छोटे-छोटे कटर से काटना है ये हम लोग कोई भी बोटल के धकन से इसे गोल-गोल काट लेंगे ओके इसको भी और इससे भी इसे गोल-गोल पाटी निकालने है बाकी के हम फिर से रोल करके वापिस ऐसे करना है ओके एक तम आराम से आ जाएगा फिर एखिए अभी हमें इसे को ऐसे रखना है एक के ओपर एक एटलिस तिन-तिन का सेट बना लीजिए यहां पे भी अब हमें इसको प्रेस करना है ताकि यह दब जाए अब हमें इसको धीरे-धीरे अब हमें से धीरे-धीरे रोल करना है एक क्यों पर एक आते जाएगा यह ओके ऐसे और इससे भी प्रेस करके दबाना है ओके थोड़ा-थोड़ा रोल कर देजिए ओके अब इसको बीच में से कट करेंगे और थोड़ा-थोड़ा हाद से खोल देंगे के इसको भी तो प्रेंट्स यह देखिए अब बाकी का जो है उसका भी हम ऐसे करेंगे तो तयार हो जाएंगे हमाने बाकी भी सब को रोल करना है और ऐसे रोस बनाने है इसके पर हम सिल्वर या गॉल्डन डॉट्स आते हैं वह भी डाल सकते हैं तो फ्रेंट्स अगर आपको यह रेशिपी अच्छी लगी रोस गुलाब अच्छे लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और हां कमेंट सके जरू बताना रेशिपी कैसी लगी पिठाई कैसी लगी और हम जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेशिपी के साथ टैंक यू